क्रिकेट की दुनिया यानि गेम आफ क्रिकेट में आपका स्वागत है गेम आफ क्रिकेट में आपको सबसे पहले मिलेंगी क्रिकेट से जोड़ी हर छोटी और बड़ी ख़वर भारतीय पूर आल राउंडर युवराज सिंग चोहतार फाखिरे हुए हैं युजवेंदर चहल पर की गई जाती सूचक टिपनी को लेकर युवराज को हर तरफ से फटकार पढ़ रही है जाती सूचक शब्द के इस्तमाल पर गुसाए लोग तो युवी के खिलाफ शिकायत तक दरश करा चुके हैं जिसके बाद युवराज को माफी नामा तक जारी करना पड़ा अब युवी की गाली पर पहली बार खुद युजवेंदर चहल ने भी अपना मूँ खोला है और पहली बार युजवेंदर चहल काफी गुसे में दिखे और उन्होंने इसी गुसे में बहुत बड़ी बात भी कह दी तो हाल ही में रोहिद शर्मा के साथ इंस्ट्रग्राम लाइव चैट के दौरान युवराज सिंग ने एक ऐसे शब्द का इस्तमाल किया जो की एक समाज विशेश के लोगों को नागवार गुजरा रोहिद से बात करते हुए युवी ने ये शब्द युजवेंद्र चहल के लिए कहा जाती सुचक शब्द के युज सर्याम इस्तमाल करने से लोग भड़क गए और युवराज के खिलाव शिकाय दर्जगरा दी गई अब इस मामले पर युजवेंद्र चहल का बयान सामने आया है और चहल ने उमीद से ज्यादा बोल दिया एक वेबसाइट को दिये इंटर्व्यू में चहल ने कहा पता नहीं क्यों बेमतलब का हंगामा काटा जा रहा है युवराज सिंग बेहद अच्छे इंसान है वो कभी किसी का दिल नहीं दुखाते और अब तो वो माफी भी मांग चुके हैं सिर्फ एक शब्द को लेकर किसी को मेंटली और सोशली टॉर्च करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है चहल ने आगे कहा उन्होंने मेरे लिए इस शब्द का इस्तमाल किया लेकिन मुझे कताई भी बुरा नहीं लगा क्योंकि कभी कभार बातों बातों में ऐसा हो जाता है जिसमें बिना सोचे कुछ मुह से निकल पड़ता है चहल ने कहा मैं भी यूवी पाजी की तरफ से माफी मांगता हूँ अगर किसी का दिल दुखा है तो मैं माफी मांगने को पूरी तरह तयार हूँ वैसे वाकिय में चहल का भले ही कोई कितना भी मजाक उड़ाए मगर चहल जितना कमाल गेंड के साथ करते हैं उतना ही धमाल उन्होंने अपनी महान सोच से कर दिया हाल ही में अपने टिक टोक वीडियोस को लेकर भी उनके साथी खिलाड़ियों ने उनका खूम मजाक उड़ाया इवन विराट कोहली तो उन्हें जोकर तक कह चुके हैं मगर चहल ने कभी भी पलटवार कर किसी को जवाब नहीं दिया और आप यूवी की गलती पर माफी मांग कर तो सब का दिल ही जीत लिया क्रिकट के हर नई अपडेट के लिए गेम आफ क्रिकट को सबस्क्राइब करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि सिर्फ आपको मिले Game of Cricket की हर खबर सबसे पहले